यह जरूरी नहीं कि सत्ता पक्ष जो कहे वो ब्रह्म बाक्य हो और बिपक्ष जो कहे सब जूटो यह भी जरूरी नहीं कि बिपक्ष जो कहे सब सही हो और सत्ता पक्ष जो कहे सब गलत ये भी समझना चाहिए कि बिरोद में आवाज उठाने वाले शैतान नहीं होते और सत्ता सिन सभी भगवान नहीं होते ये भी समझना चाहिए यह कविता महज एक कविता नहीं बलकि दास्तान एक गोरखा है जियां गोर्खाओं की दास्तान गोर्खा एक ऐसी जाती जिसे जाना सभी ने पर समझा किसी ने नहीं कविता का शिर्षक है कविता का शिर्षक है अरे सरकार है भई ठीकी कर रही होगी क्या कहा गोली चली कहा युणिवर्सिटी कैमपस में सब राष्ट्र विरोधी बामपंती होंगे जनता को बढ़काने वाले होंगे क्या कहा डंडे बरसे कहा बस अड़े पर सब लुच्चे लफंगे होंगे दंगाई होंगे और क्या क्या कहा पुलीस ने घशिट घशिट कर पीटा सब के सब समाज विरोधी होंगे सरकार को बदनाम करने वाले होंगे अरे सरकार ऐसे थोड़े ही चलाती है डंडे थोड़े ही बरसाती है गूलिया समझदार होती है सरकार समझदार होती है सरकार जानकार होती है सरकार समझदार होती है सरकार, जानकार होती है सरकार, अरे सरकार है भई, ठीकी कर रहे होगी, यह धरना वरना ठीक नहीं, दंगा करना ठीक नहीं, सरकार तो माई भई भई भई, पंगा लेना ठीक नहीं, सन अठारोसो सुरह की बात है let's talk about a little bit of history also थोड़ी इतियास का भी बात करें थोड़ा सन अठारोसो सुरह की बात है हम तो अपने आंगन में बस डो को बुन रहे थे डो को बास की टोकरी जो गुर्खा लोग पीट पे सामान डोने के लिए यूज करते हैं पास की टोकरी सन अठारोसो सुरह की बात है हम तो अपने आगन में बस डो को बुन रहे थे अचानक ऐलान हुआ अचानक ऐलान हुआ अब उत्तर की ओर नहीं दख्खिन की ओर मुहार करो अब उत्तर की ओर नहीं अचानक एक दिन एलान हुआ, पूछा क्यों, क्यों, अरे सरकारों ने सुगवली में युद्ध संधी कर ली है, अब तुम नेपाली नागरिक नहीं, बिलायती बन गए हो, अब क्या करें, अब क्या करें, बास गारी तो रह गया नेपाल में, और डोकों के साथ हम रह गये, East India वाली कंपणी, भारत में, Borosiavara, Ramachandra, की, पूछते हैं लोगे, लोग कहां से हैं, कैसे हैं, इस नसल के, इस छेरे के, इस बेशबुचार के, this is the story हमने कुछ नहीं किया ऐसे ही हो गया हमने सोचा ठुटी किस्मत हमने सोचा ठुटी किस्मत पर हम क्यों रोलें बड़ों की बातों में हम क्यों बोलें फिर हमने सोचा ताकत वर होती है इसरकार धमाकेदार होती है इसरकार अरे सरकार है भाई ठीक ही कर रहे होगी सन इठाइसब इठीस की बात है सन इठाइसband की बात है ऐसा ही वाक्या मेरे बभाई के साथ भी हुआ प्रेंठीस सिक्किम देश में रहता था वो दारजिलिंग के हसीन वादियों में इठाइसब इठीस तक दारजिलिंग सिक्किम का ही हिस्सा हुआ करता था सन 1835 की बात है ऐसा ही वाकिया मेरे भाई के साथ में हुआ सिक्किम देश में रहता था वो दारजिलिंग की हसीन वादियों में पहाडों पर चड़ता था खेती बाड़ी करता था अचानक एक दिन सरकारी सूचना मिली सिक्किम अब तुमारा देश नहीं रहा दारजिलिंग छेत्र को अंग्रेजों की जोली में डाला गया है इसलिए तुम बृतानी भारत के प्रजा बन गये हो बैटे ठाले अचानक सरकारों ने कुछ दस्ताबेजों पर हस्ताक्सर किये सरकारों ने कुछ दस्ताबेजों पर हस्ताक्सर किये बीच के दलालों ने कुछ लिये, कुछ दिये महज कागजी टुकडों के कुछ लफजों से वे अपनी पहचान खो गए और दूसरे देश की नागरी खो गए न किसी ने किसी से कुछ बोला, न किसी ने किसी से कुछ पूछा ला होल बिला को तजुप फिर सोचा भाई ने, फिर सोचा भाई ने, देश बदल गया तो क्या हुआ देश बदल गया, तो क्या हुआ, मैं तो वही हूँ, वही खड़ा हूँ, जाँ पहले से ही था मैं तो किसी नया देश में गया ही नहीं, बलकि देश ही मेरे यहां आया है बोलो सियावर रामचंद्र की और फिर सोचा भाई ने, पड़ी लिखी होती है सरकार, प्रबुद्ध होती है सरकार अरे, सरकार है भई ही, ठीकी कर रही होगी तिसरा भाई था मेरा भुटान में, दुसरा ही मुल्क, दुसरा ही राजा, एक देश, अठारा दर्वाजा भारत से भुटान प्रबेश्च के लिए अठारा द्वारे हैं, अठारा डूर्स, इसलिए उसका नाम डूर्स है, the 18 डूर्स तिसरा भाई मेरा भुटान में था, दुसरा ही मुल्क, दुसरा ही राजा, एक देश, अठारा दर्वाजा उसका फलों का बागिचा था, उसका फलों का बागिचा था, जिसे अपने खुन पसिने से सीन्चा था वहाँ भी, वहाँ भी, सन 1865 में बड़े लोगों के बीच संदी हुई, उपर ही उपर, बड़े लोगों के बीच संदी हुई, और मेरा भाई, जो की छोटा अदमी था, उसी संदी का बंदी बना, और सुबह तक का बोटानी नागरिक मेरा भाई, शाम को अंग्रेजों की अधिनस्त भारत का गाहे बगाहे बन गया प्रजा, इसे बरदान कहें हैं असरजा, वो तो हिला ही नहीं एक सूत भी अपनी जगह से, पर सरकारों ने अपनी मर्जी से उसका भविश्य निर्धारन कर दिया, उसका देश ही परिवर्तन कर दिया, शियासत के एक ही जटके से, सियासत के एक ही जटके से भाई के साथी, भाई के बागिशे के भुटानी संतरे, हटात, इंडियन संतरे बन गए, बोलो शिया अवर राम चंदर की, उस भाई ने भी शोचा, उस भाई ने भी शोचा, मैं तो किसी नया देश में गया ही नहीं, बल्कि देशी मेरे यहां आया है, चलो, देश से क्या लेना देना, मेरा तो जर्द जोरू जमी यही पर है, माटी वही है, मलजल वही है, फिर क्या भुटान, क्या भारत, हमें तो फिर सोचा भाई ने प्रजा वच्छल होती है सरकार, कल्यानकारी होती है सरकार, हरे सरकार है भाई ठीकी कर रही होगी, इस तरह से, इस तरह से, सदियों से हम सब भाई यही है यह समझना चाहिए इस तरह से सदियों से हम सब भाई यहीं है आने वाले आते रहे जाने वाले जाते रहे शाशक बदल गये देश भी बदल गया पर हम यहीं पड़े रहें डटकर खड़े रहें मील की पत्थर की तरह यहीं पर इसी जमी पर न इधर न उदर न आगे न पीचे राजा महराजाओं का दौर देखा हमने राजा महराजाओं का दौर देखा हमने नवाब बात्षा और हुक्मरानों की सल्तनत भी देखी गोरों को, कालों को, सम्मेवादियों को, समाजवादियों को पुंजी बात के पुजरियों को और गरिबों के मसीहा कहलाने वालों को सबों को जहला हमने जी उजुरी की और इतिहास गवा है इतिहास गवा है हुक्मरानों के सदा भक्त रहे हम जिसकी भी वो सरकार नतमस्तक रहे हम और कहते रहे अरे सरकार है भई ठीक ही कर रही होगी फिर बरसों बाद एक दिन फिर बरसों बाद एक दिन ऐसी जोरों के हुआ चली बुड़े संबिधान के पेड़ से तूटकर गिरा एक पत्ता बुड़े संविधान के पेड़ से तूट कर गिरा एक पत्ता मैंने उठाया मैंने उठाया उसमें साब सब्दों में लिखाता यह सुत्र बिल्कुल क्लियर साब सब्दों में लिखाता यह सुत्र सरकारें क्या चाहती है वो गनतंत्र नहीं है गनतंत्र वो है जहां यह पुछा जाए कि जनता क्या चाहती है सरकारें क्या चाहती है वो गनतंत्र नहीं है गनतंत्र वो है जहां यह पुछा जाए कि जनता क्या चाहती है तब जाकर बिजली की तरह कौंधा यह प्रश्णा मेरे मन में तब जाकर बिजली की तरह कौंदा ये प्रश्ण मेरे मन में, क्या सरकारें तब सच्मूच ठीकी कर रही थी? क्या सरकार अब सच्मूच ठीकी कर रही है? थेंक्यो, धन्यवाद!